मराटी साहित्य मंदल के और से नागपुश शहर में अखिल भार्तिय मराटी साहित्य समिलन का आईशन क्या गया था इस समिलन में प्रमुक अतिती के रूप में केंड्री अमंती नितिन कड़करी उपसित हुए थी नागपुश शहर के सोमल वाड़ा चौक सेथ नारायना विद्धाले में शनिवार को साहित्य का मिला लगा था वजाती अखिल भार्तिय मराटी साहित्य समिलन का आईशन यह समिलन मराटी साहित्य मंदल के और से आईशित क्या ख्या था और इस समिलन में प्रामु ग्रुप से केंडिय मंत्री नितिन गळकरी वीडियो कॉन्फरेंस द्वारा उपसित हुए थे। सबा अंतराष्टी अधिक्ष राम नारैन अधिक्ष और अंतराष्टी उद्योगपती शाम मुर्टी पांटिय उपसित हुए थे। सावित्री भाई फुले साहित्य भूशन पुरसकार से समानित क्या गया। समयलन के दूसरे पर्व में परिसमवात का आईशन क्या गया था। इसमें समान नाकरी काईदा आउशक के है क्या इस विशे पर सभात क्या गया। इस समयलन में जेश्ट साहितिक डॉक्टर जय प्रकाश घुमट कर और कभी गोल घुमट और विधर पर प्रमुख सिदात कुलकानी इनके नेतुत्वमें। नरिंद्रा मोहिती आनिल मालोकर डॉक्टर रम्निक लेनकुरे नीता चिकारी इनोने अधक परिश्रम लिया। प्रत्यक कहचा मधे साधरन तीन हजार एंट्री जसाईचा तो त्याही एवर्ट फंक्षन की सर्व दबाबदरी ही माजा कड़े होती ही माजी आच्या या यशाची पार्श्वभूमी है अनि या पस्ति सोष्चा चा कालावधी दिलिपकुमार, राजकुमार, राजकुम देवानन पसुन ते आच्या अलियाबट परियंत धवलपास सहा पिल्डी चा कलाकार, तंतरद्न्य, निर्माता, दिगधर्शक, प्रड़क्शन आउस या सर्वान बर्बर काम करने की संधी मलाली या सर्वासंधी ने कुछे तरी माझा मना तेक अस्वस्त अता होती कि इतका कार्या हिंदी में केला पन्माराथी साथी जास्तकाई करता आल नहीं करन त्यावले मेराथी चित्रपटाई पढ़ी अज़ कामी अज़ दाले तर अज़ एक पज़ पजेट आज़ ते खुब अज़ कामी आसाई त्यामधे कामी वह गर्ताराने पन लिखानाची सवय मेला लांपणा पषू नोती जौबल पास अडिश्छे तींछे चित्रपट श्री बसावराश पाठी पाठी लेनी माला सहयकाची भूमिका दिली अनि तिथे जवा मी तो कारेक्रम बगितला जावल पास तीन दियुसाद दीड लाख लोक यहुन गिले अनि तो भवेदिव कारेक्रम बगुन और जी जबाबदरी तिथे पार पड़ली तितुन मी ठरव श्रेंगितला कि तुम्ही माला भेटा लाया नमस्कार उपस्ति सर्वबांदवाननाओनी बगिनिल्ड़ मराठी साहित्य मंड़ाचा राज्यस्तेरिये मराठी साहित्य संबेनलाला मी उपस्तित रहनारोतो परांतु अचानक मला विदेशाद जावालागत असलामोणे मी उपस्तित रहु शकलो नाइक या बद्दल अपले संब्लाइनची क्षमा माक्त साहित्य संस्कृति इतियास विरासत ये एक प्रकार आमची शक्ति है और साहित्याचे प्रभोधनातु अपन समाज घडवत असतो साहित्याचे संगिताचे और प्रत्य गुष्टी चे परि अगलमा कराईच असेल समाज अमदे गुणात्मक परिवर्तन कराईच असेल तो साहित्याचे अभिरुची वाड़ुना अथिशे आवश्यक काई आप या महाराष्ट्याला और मराठी मांसाला साहित्याचा खुब मुठा वार्षा में आलेला है महाराष्ट्या इस संतांची भूमी है या संतांची संतवांग में हे अपले एक प्रकर्ची प्रेरना है और यवडस नहीं तो कुसुमा ग्रजान पासुन तो पूल दिश्पान्डेन परेंता या सर्व साहित्य कान्या मराठी सारस्वताची सिवा करतास्तन योडा मोठा विचारांचा ठेवा अपले साडे ठेवलेला है कि भविश्यासा वेद गिवन निश्चित पड़े विजय संपाधन करनाची ताकद अपले समाजा मदे त्या साहित्य निर्मान के लिलिया है साहित्य अपली शक्ती है अपली ताकद है साहित्य अपला वेक्तिमत्पों बदलनेची शक्ती रखनारी एक फार मुटी शक्ती है और त्यामोडे एनारा काला साहित्य सर्वसामान्यान परिंत पोषण साहित्य चा मार्पत असनारी शब्द और विचार हे प्रत्यक वेक्तिचा रुद्या परिंत पोषण इफेक्टिवली पोस्रण हे सग्यात मोटा काम है और इस मराथी साहित्य मंडेल सातत्य निये काम अतिशे प्रभावी पड़े करता है मदला कड़ा मदे मला मराथी साहित्य सम्मेलाते जाने जी संदी मिलाली वर्धेला यवड़ा अभूत्रूर प्रतिसात गरामीन भागाते जनतीनी साहित्य सम्मेलना दिला कि निश्चितस माजमन अभिमानानी उर भरूनाला मला विश्वास है कि नक्कीच अपले साहित्याचा कड़े लोका मोटा अपेक्षे नी बगता है अपले लाला लोकान परिंत पोचने चे अवशक्ता है परसनली उपस्तित रायो नोई शक्लों या बद्दिल शमा मात्तों धन्यवाद। कैमरा परसन अजुद कुवर के साथ अभिशिक पांसी की रिपूट